नीद में गुजर देता है है हमें नीद क्यों आती है इसका जवाब विज्ञान के पास भी नहीं है और हां मजाग नहीं कर रहा हूं वीडियो को पूरा देखना आपके होश उड़ जाएंगे इदर उदर के काम छोड़ दो और अराम से बैठ जाओ बिल्कुल भी वीडियो स्किप मत करना हेले वर्ट सब गाईज मेरा नाम है मरित पाल सिंग और वाचिंग बक्चोदी वाला टैक तो जादा डाम गचुतिया ना करते हुए चल गुरू होटा शरू इस वीडियो इस पॉंसर बाई नोस्ट्रा गेमर्स प्रो नोस्ट्रा गेमर्स प्रो एक लीगल स्पोर्स प्रडि नीद क्यों आती है दोस्तो सदियों से तो हम सिर्फ यही समझते आ रहे हैं कि नीद हमारी जिंदगी का एक हिस्सा है पर फिर साइंटिस्ट ने इस पर गोर करना शुरू किया हमारी नीद पर किसाला नीद आती क्यों है दोस्तो साइंस बैस इतना चाहती है कि दुनिया में जो भी हो रहा है या होने वाला है उसका जवाब साइंस के पास हो आपको घंटा फर्क नहीं पड़ता होगा कि आप सोते क्यूं हो पर अब बढ़ेगा बताओं कैसे आप अपनी पूरी जिंदगी में से आदी जिंदगी सोते हुए बिता देती हो अब बढ़ा न और आपको पदा भी नहीं चलता वो बात बेशक अलग है तो चलो मैं इसके पीछे की साइंस बताता हूँ हमें लगता है कि मारा दिमाग सोते हुए शैट डाउन यानि की बंध हो जाता है पर साइंस हमें बताती है कि आप सब बेफकूफ हो जो ऐसा सुचते हो दोस्तों हमारे दिमाग का सेंट्रल हिस्सा एक बायलोजिकल क्लोक की तरह काम करता है यानि कि एक घड़ी की तरह जो हमें ये बताता है कि आपको कब सोना है और कब उठना है और रात का अंदेरा हमें ये इंडिगेट करता है कि अब हमें सो जाना चाहिए सदियों से हम ऐसे ही रहते आ रहे हैं कि रात के वक्त सोना और दिन के वक्त काम करना बदलाव ता बाया जब इस बाई साब ने बलब का विश्कार कर दिया जिससे शहरों में रोशनी होने लगी और हमें रात को भी दिन जैसा महोल लगने लगा आप रात के वक्त किसी भी मौल या होटल में जाएंगे तो यूजली आपको पता भी नी चलेगा कि दिन का वक्त है यार रात का और इसी कारण से हमारे दिमाग की बायलोजिकल क्लॉक डिस्टर्ब होनी शुरू हो गई जब हमें सोना चाहिए उस वक्त अब हम जाग रहे होते हैं और जब हमें उठना चाहिए उस वक्त हमसे उठानी जाता इससे हमारे neural function के साथ साथ performance, alertness, decision making पर effect पड़ता है बहुसे researches के मताबित depression, heart diseases, cancer और type 2 diabetes भी पूरी नीद नाल लेने की वज़ा से होती है और इसका जिम्मेदार कौन है ये थॉमस भाई इन्होंने light का विशकार तो बहुत अच्छा किया पर इनकी इसी कृतूत की वज़े से हमारी नीदे उड़ गए पहले के जमाने में हमारी sleep cycle 10 बज़े से शुरू होती थी और सुबह के 6 या 7 बज़े तक खत्म होती थी पर light के विशकार के बाद हम उड़ते तो 6-7 बज़े ही है पर हमारा सोने का टाइम लेट हो चुका है बहुत ज़ादा एक average इंसान को 8-10 गंटे की नीद की ज़रूरत होती है पर science हमें ये बताती है कि आप अपनी बोड़ी से पूछिए कि आपको कितनी नीद की ज़रूरत है पूछिए न पर problem ये है कि आजगल की नेन सिर्फ 6 गंटे गिरागी और बच्चों की तो सिर्फ 5 गंटे क्या चल रहे है मजाग चल रहे है कि क्या आपको पता है कि जब आप नहीं सोते हो तो हमारा दिमाग हमारे शरीर को शिकायत करता है कि भाई अब तो सोजा दिन में तो घंटा कुछ नहीं उखाड पाया, रात को क्या जंडे गाड़ लेगा, पर हम दिमाग की इन शिकायतों को सुनने के बिजाए, चाय, कॉफी और कुछ लोग तो सिगरेट भी पीते हैं, जिससे हमारा शिरीर मजबूर हो जाता है और जागन वलाना डिमकाना, शायरी अच्छी थी न, तो भाई अपने दिमाग से पंगा ना ले तो ही बहते रहे, दोस्तों सोते वक्त हम अपनी एनरजी को कुछ खास नहीं बचा रहे होते हैं, एक एवरेज सोता हुआ इनसान, एक एवरेज जागते हुए इनसान के मुकाबले, सिर शायरी पिदार आव, इन ऐस्तान कि जागते वक्त, मतलब हमारे दिमाग हमारे श्रीर को सूलादेते, पर खुद जागता रहता हैं highway HR, क्योँ भाई हमने कों सा पाप और दिया है । सुवाल यह उड़ता है कि हमने दिमाग हमारे श्रीर को क्यूं सुला देता है, यर कितन अच्छा होता है न हम 2400 गंटे जागते ही रहते तो हमारी दुनिया कहां से कहां पहुंच जाती है खेर चोड़ो हम सोते क्यों है इसका जवाब तो साइंस के पास भी नहीं है बस थियोरी से मतलब अकड़ बकड़ बंबे बो असी नबे पूरे सो साइंस के पास तो भाव से थियोरीज हैं पर जो मेरी फेवरेट हैं मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा हमारी बोड़ी नीद के दुरान खुद की मरमत करती है ये सच है पर जूट भी क्योंकि वही मरमत जागते वक्त भी होती है हलांकि सोते वक्त रेस्टोरेशन थोड़ी सी ज़ादा होती है मतलब नामातर पर सिर्फ थोड़ी सी ज़ादा रेस्टोरेशन से हमारी जिंदगी का 34% भाग खर्च हो जाता है ये तो एक बेवकुफी है नबर दो एनरजी कंजर्वेशन ये भी सच है कि हम नीद के दुरा पॉइंट है युजली हमारा दिमाग बिलकुल नॉर्मल होता है जब हम सो रहे होते है और सोने के दौरान हमारा दिमाग दिन में कीगी सारी अक्टिविटीज को रिवाइन करता है और मेमरीज को सॉलिड करता है मतलब सोते हुए हमारा दिमाग दिन में हमने जो भी किया क् वोगेरा वो सभी चीज़ को rewind करता है और सुबह क्या होने वाला है उसके लिए हमें त्यार करता है और कभी-कभी तो हमें दिन के वक्त की गई activities के सपने भी आते हैं चलो ये तो अच्छी बात है ना पर रुको इन सभी चीज़ों से हमें क्या सीखने को मिला बता दूं क्या? चलो बताई देता हूँ इस बाईसाब की वज़े से हमारी नींदे हराम हो चुकी है ये खुद तो उपर चला गया और हमारी नींदे भी छीन के ले गया पर मैं आपको कुछ टिप्स बिता सकता हूँ जिसकी वज़े से आपको जल्दी नींद आएगी आएगी, मजाग नी कर रहा हूँ रात साड़े आट बजे के बाद अपने जितने भी लाइट्स हैं अपनी रूम की बंद कर दो, कर दो और अपने बातरूम की लाइट भी बंद कर देना आप रूम की लाइट तो बंद कर देते हो पर आपकी बातरूम की तेज लाइट आपको फिर से दुबारा जागने के लिए ट्रिक करती है और रूम में लैप्टोप या मोबाइल यूज़ ना करें क्योंकि उसकी लाइट भी आपके दिमाग को ट्रिक करती है और जादा जागने के लिए और कोशिश करें तकरीब न आठ गंटे तो आपको सोना ही है पर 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 हम सोते क्यों है इसका जवाब किसी के पास ही नहीं है वैसे अभी भी इस पर रिसर्च चल रही है पर जितनी भी थेोरिस बनी है इस पर वो मैं आपको बता चुका हूँ और एक बात बता दूँ एक बंदा है जिसका नाम है थाई नगोख जो पिछले 46 सालों से आई तक नहीं सोया और मैं उस पर वीडियो भी बना चुका हूँ आपको लिंक डिस्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर कमेंट में पिन भी मिल जाएगा चलो आप बताइए आप कितने दिन बिना सोय रह सकते हो नीचे कमेंट में जल्दी बताओ वीडियो अच्छे लगी तो शेर करो और आज का लाइक एम है 55500 लाइक मुझे पता है कि आप कर दोगे तो ठोको लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाली टली भी दबालें ताकि वीडियो अप्लोड होते ही आपको मिल जाए क्योंकि जो भी है सिर्फ इसी चैनल में है और कहीं नहीं और नोस्ट्रा प्रोग को डाउनोड करना ना भूले और अगर ये वीडियो कुछ जादा ही पिसंद आग चुकी है तो नीचे कहीं देखिए आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा जाओ हमें फॉलोव करो हमारे साथ जुड़ जाओ जल्दी करो तो फिर से जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में तो बिना गाली दियें ओके बाई